हलो दोस्तों गुड मॉर्निंग नमस्कार राधे राधे और मेरे प्यारे दोस्तों आप सब कैसे हो उमेद करती हूँ कि आप लोग हमेशा खुश रहो मस्त रहो और ठीक रहो तो आज दिन है मंगल बार और यहां पे मैं रख रही हूँ मंदिर का सब सामान क्योंकि मंदिर तुम्हें कलाई साप कर ली थी और आज बस भगवान जी का जितना पी सामान ये जैसे भोगोग लगाने के लिए ये सब डब्बा में भर दे रही हूँ डब्बा भी मेरे सब सूख चुके तो सब समान भर के मैं मंदिर में रख दूँगे अच्छे से क्योंकि कल सुबत इत्ता समय रहेगा निकि हम समान भर सके इसलिए मैं अभी आजी भर के रख दे रही हूँ एक कल रात में ही सब समान लेते आये थे पूजा का तो कल होगी पहली अस्थापना मैं तो नो दिन का व्रत नहीं रहती हूँ बस चर्ती उतरती रहती हूँ और चर्ती उतरती रहती तेसलिए मैं फिर भी दुरगा जी को यहाँ टेबल पे अच्छे समय उनका मैं अच्छे से बैठाती हूँ दुरगा जी को आसन उसन लगाके हम लोंग नो दिन अच्छे से पूजा करती हूँ यहापर मुझे पूजा पाट करना न बहुत अच्छा लगता है लेकिन क्या कुरा है है जिसलिए कलसा हुसा यहाँ नहीं रखा जाता है ने तो मुझे कलसा हुसा रखने का मलब पूजा अच्छे से बीदी बीदान सकने का मुझे बहुत अच्छा लगता है देवी जी का सुरू से मेरी इच्छा थे कि मैं अभी नौ दिन कब रहत रखो अब देखो कब रह पाती हूं तहां पर डब्बे में घी हूं सब अच्छे से भर के रख दे रही हूं ताकि कर मुझे सपना रहे और यहां पर बाती है गोल वाली तो इसे भी तिल्ली की तेल में डुबो के रख दूँगी क्योंकि बाती भीगी रहती न तो सही रहता है तिल्ली की तेल में और फिर उपर से घी डालके मलब जला लेते हैं तेहां पर में पास एक प्लास्टिक का डबबा है तो इसे में प्लास्टिक और पेपर भीचा ले रही हूं और इसे में सारा भोग लगाने वाला रख दूँगी क्योंकि अभी उपर ड्रावल में नहीं रखूंगी कि रोजरो डेली सुबह साम निकालना रहेगा तो फिर दिक्कत हो जाती मम्मी को नहीं मिलता है सब समान तो इसमें सब सामने रख रहेगा तो उन्हें असानी से मिल जाएगा और अभी ये सब करने बाद मुझे किचन में भी चलना है क्योंकि किचन में भी पुरावी समान सब रखना है किचन का भी डबबब में कली धोके रख दी थी तो आख अभी समान रखूंगी यहां का इदेखिये सब हो गया है यहां में लगा दूँगी एक बाद ज़ाड़ू पूजा तो खेर में सुबही कर ली थी पूजा करने बाद पहले यहीं लग गयी हूँ व्योंकि मैं क्या अभी नहीं रख पाऊंगी समान तो फिर बाद में भी नहीं रख पाऊंगी ते देखिए इसमें मैं सब सामान अच्छे से भोग वाला रख दी हूँ और सब घीव और यहां पर देखिए मेरी मंदीर कितनी सुन्दर लग रही है एक बास सफाई करने बाद काफी अच्छा लगता है और यहां पर मैं तब से कपड़ा लगा दूंगी मसीन में ठेशारा सब चदर उदर परदा जेतना भी था सब निकाली थी इसे ही मसीन में लगा है क्योंकि मौसम बहुत खराब है तो सोचर इसे सूख जाएगा तो अच्छा है देखिए अभी बदरी करा हुए धूप नहीं निकली है क्यों कि अच्छतपे में डाल देरी सब कपड़ा कि अभी खाना भी बनाना है यहां पर खाना पीना खाने बाद मैं एक घंटा अराम कर ली थी अभी समय बज़रा है डेड तो आ गई हूं कि इसे किचन में और यहां पर देखिए सारा डबा बबा फाइला है सबसे पहले मे क्योंकि हलका सा गीला रख गया तो सूखा नहीं है धूप रती तो सूख जाता है और यहां सीवान से लाइट बन चालू कर रहा है यह देखिए सब समान में अच्छे से रख लूंगी और साथी साथ चाय भी बनी थी तो उसे पी के फिर देखिए यहां प्याने कंशा लग रहा है कौThe समान कहां रख को समझ में नहीं आ хотел क्योंकि पेपर में सब खरके अच्छे से रख लिती अब कि समान रखने में सबसे दिमागा से घूम जाते और जो जरुवत है तो उसे बीच में और जो डेली यूज के लिए जैसे तेल नमक तो उसे तीसरे आले नमबर में रख दूँगी सब सामान को तहां पर थोड़ी बहुत मदद मेरी प्रिंसी भी करी और यह देखे सारा काज का जार है यह सब जेम की बोटल है मुझे जेम की बोटल बहुत अच्छी लगते इसमें जो भी मलग छोटे-छोटे सामान होते हैं मैं सब उसे में डाल देती हूं और फिर यहां में फ्रीज के बगल में आगे यहां पर सब मेरी आटा की टंकी चावल यह सब रखा रहते हैं यहां पर भी साप कर दे रहे हूं एक बार यहां पर भी जटको टक के अच्छे साप कर दूंग फिर सही रहेगा और इनका सब का देखो खाने पर खाना लगई है कभी बिस्कीट है तो कभी नमकीन है अगर कुछ काम करने लगो ना थे इनको सबको कुछ ज़्यादे भूख लगती है और इस टीप में सारा ज बगा दूंगी ज़ाड़ू और देखी इसमें लाइड भी कड़ गई है काम मेरा सब हो गया बसे जितना भी कचड़ा देख रहें कितना सारा कचड़ा निकला है तेहां पर इसे मैं सब एक पले बड़े-बड़े कचड़े को सब उठा के थैली में रख लूंगी उसका फि झाल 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 तो यहाँ पे देखी में अप्रा किचन साफ हो गया है देखी सारा अब बाब बा लग गया है अच्छे से और आप सब से पागले ब्रीडियों फिर से मिलोगी तब तक्री बाई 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 गुड नाइट